ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। जीवन में भिन्न भिन्न बातें मनुष्य के सामने आती ही हैं। कभी अनहोनी बातें आ जाती हैं, बहुत पावरफुल परिस्थितियाँ आ जाती हैं, बैड चीज़ों का इफ़ेक्ट हो जाता है। अपने पास्ट के कर्म ही किसी विशेष बीमारी की ओर धकेल देते हैं। उस समय काफ़ी बड़ी परीक्षा होती है मनुष्य की। मान लो किसी को कैंसर हो गया और उसके पास पैसे भी नहीं हैं और डॉक्टर्स तो सब महंगे हैं, कई लाख रुपए चाहिए। अब ऐसे में उसकी परीक्षा है, उसके ज्ञान की परीक्षा है, उसके विश्वास की परीक्षा है कि वो कैसे अपनी स्थिति को अचल अडोल रखे। इसमें ड्रामा के साथ बाबा में विश्वास, सब कुछ ठीक हो जाएगा। अपने में विश्वास, ज्ञान की हर पॉइंट को अपनी शक्ति बना लेना। और जिसने लंबे समय से पुण्य कर्म किए हैं, ये पुण्य कर्म मनुष्य के सबसे अच्छे फ्रेंड होते हैं। जब कोई काम ना आए, जब सब मुंह फेर लें, जब अपने पराये हो जाएं, तब पुण्य कर्म सच्चे मित्र बनते हैं। जब आपको ऐसा लगे कि बाबा की ओर से मदद नहीं मिल रही, ऐसा भी कई बार लोगों को लगता है। हालांकि बाबा मदद सबको करते हैं, पर रिसीव करने वाले रिसीव नहीं कर पाते। ऐसे में भी पुण्य कर्म सदा साथ खड़े रहते हैं। बाबा का आह्वान करना चाहिए, अपने पुण्य कर्मों का आह्वान करना चाहिए। कहीं ना कहीं से इंतजाम हो जाएगा, कोई सिंपल दवाई मिल जाएगी, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। परिस्थितियों की, समस्याओं की, परीक्षाओं की तो कोई कमी नहीं है। ड्रामा के ज्ञान का प्रयोग करके यदि हमने अपने को बहुत हल्का किया होगा, सरल चित्त किया होगा, देखिए सरलता लाता है जीवन में ड्रामा का ज्ञान। सब कुछ ठीक हो रहा है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, अब सब कुछ बदलने वाला है। जो आज है ड्रामा में वो कल नहीं होगा। ये ड्रामा का ज्ञान हमें बहुत हल्का करता है, हमें बहुत सरल चित्त कर देता है। और हम ये बात याद रखेंगे, जितने हम सरल होंगे उतनी ही बीमारियां सरल होकर समाप्त हो जाएंगी। हम बाबा की मदद को भी कैच कर पाएंगे। तो बाबा तो हमारे साथ ही है, क्योंकि ऐसा समय आ रहा है बीमारियों में भी और विभिन्न परिस्थितियों में भी मनुष्य अकेला होगा, संबंधी कोई उसके साथ नहीं होगा, धन उसके साथ नहीं होगा। हर जगह हम सबको योग बल को यूज़ करना पड़ेगा, योग बल को ही अपनी मेडिसिन भी बनानी पड़ेगी। इसलिए अभी से पावरफुल योग हम अपना बढ़ाते चलें। लेकिन जिसने बाबा की बातों पर ध्यान नहीं दिया, जिसने बाबा की बातों को हल्के में लिया, जो अलबेले रहे, आलस में रहे, इधर उधर भटकते रहे, उनका तो योग लगेगा नहीं और तब उनको योग बल की अनुभूति भी नहीं होगी। साथ में दूसरी भी एक चीज होती है, बाबा को भिन्न भिन्न रूप से यूज़ करना। बीमारी है आपको कोई भयानक, क्योंकि बीमारियों की जो परिस्थिति है वही सबसे भयानक होगी। जब दवाइयाँ नहीं होंगी, डॉक्टर नहीं होंगे, कोई साधन, कोई सहारा नहीं होगा, बाबा को यूज़ करो इस रूप में, हे सुप्रीम सर्जन, हे वैद्यों के वैद्य, आ जाओ और मुझे ठीक करो, किसी को भी निमित्त बनाकर मेरा इलाज कराओ। तो बाबा से अगर हमारा अपनापन होगा, बाबा के लिए अगर हमने कुछ किया है जीवन में, तो विपरीत परिस्थितियों में वो भी हमारे लिए सब कुछ करेगा, वो बंध जाता है हमारे लिए सब कुछ करने का। इससे हमें मदद भी हो जाएगी, हम अचल अडोल भी रह सकेंगे। लेकिन हमें ये ध्यान अवश्य देना है कि बहुत सारे व्यर्थ चिंतन में, चिंताओं में, घबराहट में, भय में हमारी शक्तियाँ नष्ट न हो जाएँ। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर ईश्वरीय मदद भी हमको संभाल नहीं पाएगी। तो पहले हमें स्वयं को स्वयं संभालना है, फिर बाबा हमें संभालेगा। तो आप सबको बहुत बहुत थैंक्स. ओम शांति।